हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का नई रेसिपी में। तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि mawa cake कैसे बनाते हैं। मावा की बर्फ़ी या फिर मावा की बहुत सारी मिठाइयाँ मैंने अपलोड कर रखी है, तो आप लोग देख देख के थक गए होंगे। तो आज मैं आप सभी को बताऊंगा कि mawa cake कैसे बनाते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, बहुत आसान तरीका बताऊँगा। चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं।
हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है Soni kitchens में। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो घंटी वाला बटन है उसको जरूर दबा लें, ताकि हमारी जो आने वाली हलवाई वाली वीडियोस हैं वो आप सभी को मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
mawa cake बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक पैन में दूध चाहिए। दूध मैंने यहाँ पे आधा कप लिया है और यहाँ पे मैं इंस्टेंट मावा बनाने वाला हूँ, तो इसलिए मैं Milk powder का यूज़ कर रहा हूँ। आप चाहो तो Aadha litre दूध को गाढ़ा करके उसका मावा बना सकते हो, या फिर इंस्टेंट मावा बनाने के लिए आप इस तरीके से आधा कप दूध और आधा कप Milk powder, थोड़ा सा ऑयल और थोड़ी सी चीनी डाल के आप इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे और थोड़ा सा गर्म करेंगे तो आपका जो इंस्टेंट मावा है वो बन के रेडी हो जाएगा। ये मावा जो है वो Milk powder से बनता है। आजकल हलवाई भी बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, मार्केट में भी बनाया जाता है। मार्केट में जो मिठाइयाँ होती है वो इसी मावा की बहुत ज़्यादा, मतलब जो सस्ती वाली मिठाइयाँ होती है वो इसी मावा की बनाई जाती है। मतलब कि ये इंस्टेंट मावा है। गैस तब हम ऑन करेंगे जब इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लें। उसके बाद हमें दो से तीन मिनट हम इसको पकाएंगे तो जो मावा है वो हमारा थिक हो जाएगा। मतलब जैसे ये पैन जो है वो गर्म होगा अच्छे से, एक उबाल आएगा तो ये बिल्कुल थिक होके मावा रेडी हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से। अब गैस बंद कर देंगे, मावा बिल्कुल रेडी है। हमें इतना ही सॉफ्ट रखना है क्योंकि अब ये ठंडा होने के बाद और भी ज़्यादा टाइट हो जाएगा, मतलब और भी ज़्यादा सेट हो जाएगा ये। तो अब हम इसको साइड में रखते हैं, मावा बिल्कुल रेडी है। इसी तरीके से आप कोई भी मिठाई के लिए भी मावा बना सकते हो। तो मैंने ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है, मतलब मिठाइयों की जो Milk powder है, तो प्लेलिस्ट आप देख सकते हो उसके लिए। चलिए तो अब केक का जो बैटर है वो मिक्सचर है वो हम रेडी करते हैं। तो एक बाउल लिया है, उसमें मैंने इसमें आपको बटर डालना है आधा कप, या फिर घी डाल सकते हो या फिर ऑयल डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे ऑयल डाला है और उसके बाद यहाँ पे पिसी हुई चीनी एक कप से थोड़ा सा कम मैं डाल रहा हूँ, लेकिन आप चाहो तो आधा कप डाल रहे आप डाल सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा मीठा मुझे डाल बनाना है तो इसीलिए मैंने थोड़ा सा ज़्यादा डाला है। इस टाइम पर आप आधा कप ऑयल और आधा कप पिसी हुई चीनी डाल सकते हो। उसको अच्छे से मिक्स करना है बिल्कुल। ये देखिए जब ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाए तो हमें इसमें क्या करना होता है कि थोड़ा सा खट्टा भी ऐड करना होता है, ताकि जो खट्टा ऐड करने से क्या होता है कि केक के अंदर जाले बहुत अच्छे से बनती है, मतलब काफ़ी अच्छे से फूलते हैं केक और अंदर से जो जाली है वो बहुत बढ़िया बनती है। खट्टा ऐड करने के लिए आप एक चम्मच दही ऐड कर सकते हो या फिर एक चम्मच नींबू का रस ऐड कर सकते हो। नींबू का रस मैंने डाल दिया है एक चम्मच, दही अगर आपके पास हो खट्टी दही तो आप वो भी डाल सकते हो। उसके बाद अच्छे से मिक्स करें और ऑयल और शुगर हमने मिक्स कर लिया है, तो जितना ऑयल और शुगर हमने डाला है उतना ही हमें दूध भी डालना है, मतलब तीनों चीज़ें आधा आधा कप। आप तीनों चीज़ों को एक साथ भी मिक्स कर सकते हो। दूध मैंने आधा कप इसमें डाल दिया है, ऑयल आधा कप डाला था, आधा कप ही हमने यूज़ करना है चीनी का पाउडर और आधा कप ही हमने डालना है यहाँ पे दूध। तीन चीज़ें हम डाल चुके हैं। खट्टा करने के लिए थोड़ा सा हमने नींबू का जूस डाला है। बस ये चार चीज़ें हो चुकी हैं। अब ये बिल्कुल जो लिक्विड वाला बैटर है ये बिल्कुल रेडी है। अब इसको हम साइड में रखते हैं और ड्राई इंग्रेडिएंट जो है वो हम मिक्स करते हैं। वो भी हमें सिर्फ तीन चीज़ें ही चाहिए, बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं चाहिए। एक कप मैदा और उसके बाद एक टीस्पून हमें चाहिए बेकिंग पाउडर और हाफ टी स्पून हमें चाहिए बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा की जगह आप एक पैकेट इनो भी डाल सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पे हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा डाला है और वन टीस्पून मैंने डाला है बेकिंग पाउडर। तो तीन चीज़ें ये भी मिक्स हो चुकी हैं, तीन चीज़ें हमने उधर मिक्स की और तीन चीज़ें यहाँ पे मिक्स हो चुकी हैं। तो अब हमें इसको छान लेना है। एक छन्नी में इसीलिए डालते हैं ताकि जो केक है वो बिल्कुल परफेक्ट बने, कोई गुठली वगैरह उसमें ना जाए, बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इसको हम मिक्स करेंगे अपने केक के बैटर में। ये देखिए हमारा बिल्कुल ये रेडी है लिक्विड बैटर। इसी में हमें मिक्स करना है, लेकिन एक ही बार में हम सारा नहीं डाल देंगे, पहले आधा डालेंगे और थोड़ा सा मिक्स करेंगे, उसके बाद हम बाकी का आधा भी इसमें डाल देंगे। ये देखिए आधा हमने डाल दिया है। अब इसको मिक्स करते हैं। तो उसको थोड़ा सा मिक्स करने के बाद हमें जो बाकी का है वो भी हम इसमें डाल देंगे ताकि ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाए। आपको विस्कर से या फिर हैंड ब्लेंडर वगैरह से आपको नहीं मिक्स करना है, कोई भी स्पैचुला हो उसको आपने फोल्ड करके मिक्स करना है। अभी तो थोड़ा लिक्विड है इसलिए मैं थोड़ा सा ज़ोर से चला रहा हूँ। जब ये इस तरीके से हो जाए तब आपने हल्का सा इसको सिर्फ फोल्ड ही करना है इस तरीके से। ये देखिए, तो इस तरीके से आप आराम से इसको मिक्स करेंगे तो ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तब इसमें हम हमारा जो मावा है वो ऐड करेंगे। ये देखिए मावा मैंने बोला था ठंडा होने के बाद काफ़ी थिक हो जाएगा, जम जाएगा। अब मैं मावा को बिल्कुल आप चाहो तो फेंट के अच्छे से कद्दूकस करके भी डाल सकते हो ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए, लेकिन मैंने यहाँ पे ऐसे ही डाल दिया रफली ताकि इसके जो छोटे छोटे टुकड़े हैं वो इधर उधर रहे, ताकि मुँह में आए तो अच्छा सा टेस्ट आए। और उसके बाद मिक्स करने के बाद ये बिल्कुल रेडी है। अब हम एक केक टिन लेंगे या फिर कोई भी उसमें बटर पेपर वगैरह लगाएंगे या फिर इसको मैदे से हम डस्ट कर लेंगे ऑयल लगाने के बाद उसमें हम डाल देंगे। अगर ये बैटर आपका इतना पतला नहीं है या फिर इससे ज़्यादा गाढ़ा है तो आप इसमें थोड़ा सा दूध और ऐड कर सकते हो। तो ये बिल्कुल रेडी है। इसके ऊपर हम क्या कर सकते हैं, गार्निश कर सकते हैं, कुछ भी इसके ऊपर डाल सकते हैं। तो एक्चुअली ये mawa cake है तो इसके ऊपर मैं ड्राई फ्रूट ही डाल रहा हूँ। इसके ऊपर कटे हुए पिस्ता और बादाम डाल रहे हैं क्योंकि मावा बर्फ़ी वगैरह जब बनाते हैं तो उसके ऊपर यही ड्राई फ्रूट वगैरह कटे हुए पिस्ता बादाम ही डालते हैं, तो इसीलिए मैं पिस्ता और बादाम डाल रहा हूँ। आप तो चाहो तो टूटी फ्रूटी भी डाल सकते हो, चेरी वगैरह ऊपर से इसे लगा सकते हो। और अब ये देखिए मैंने एक पतीला लिया है, उसके अंदर मैंने नमक डाला, या फिर आप कुकर ले सकते हो, कढ़ाई भी ले सकते हो। उसमें नमक बारी बारी से यूज़ करेंगे तो नमक ऐसे काला हो जाएगा। और इसके स्टैंड को थोड़ा सा हाइट बढ़ाने के लिए आप स्टैंड यूज़ कर सकते हो, या फिर इस तरीके की कटोरी रख के आप इसको केक को इसके ऊपर रख सकते हो और फटाफट से इसको कवर कर देना। इस तरीके से आप गैस पे रखें और लो फ्लेम पे आपने 40 मिनट या 50 मिनट कम से कम इसको बिल्कुल भी चेक नहीं करना है। 50 मिनट हो चुके हैं तो 50 मिनट के बाद ही हम चेक करेंगे। ये देखिए 50 मिनट के बाद मैं इसको चेक कर रहा हूँ, बीच में थोड़ा सा वाइट लग रहा है लेकिन बिल्कुल पका हुआ है फिर भी, लेकिन जो साइड में है वो हीट ज़्यादा लगने की वजह से थोड़ा सा ज़्यादा ब्राउन है, लेकिन बिल्कुल परफेक्ट ब्राउन हुआ है। इसको टूथपिक वगैरह डाल के इसको चेक करना है और उसको निकाल लेना है। अगर टूथपिक बिल्कुल क्लीन है तो उसको निकालना है। और अभी ये गर्म है, गरम गरम केक को बाहर ना निकाले, मतलब केक टिन से ना निकाले, ठंडे होने के बाद निकालेंगे इसको। तो एक घंटे के बाद काफ़ी बढ़िया से बिल्कुल कूल डाउन हो चुका है, ठंडा हो चुका है। अब इसको हम निकालेंगे और इसके अंदर हमने बटर पेपर लगाया था तो वो बहुत आसानी से इसीलिए केक जो हमारा है वो निकल जाएगा। साइडों में अपने आप ये छोड़ देता है, उसके बाद अपने आप ये निकल जाएगा और बटर पेपर भी हम इसको हटा देंगे इस तरीके से। ये देखिए काफ़ी बढ़िया से ब्राउन हुआ है और बहुत ही परफेक्ट जो इसकी स्मेल है काफ़ी अच्छी आ रही है मुझे, बिल्कुल मावा की तरह जैसे रोस्टेड मावा होता है ना वैसी स्मेल आ रही है। तो अब इसको हम कट कर लेंगे, जैसे भी पीसेस में आप कट करना चाहो वैसे आप कट कर सकते हो, या फिर जो भी आप इसके ऊपर क्रीम वगैरह भी लगा के खाना चाहो आप खा सकते हो। ये देखिए काफ़ी स्पॉन्ज, मैंने आप सभी को बताया था ना खट्टा डालने से जाली जो है वो काफ़ी अच्छी बनती है, तो इसके अंदर देखिए कितनी परफेक्ट जो जाली है वो बनी हुई है और काफ़ी ज़्यादा स्पॉन्ज है, बिल्कुल स्पॉन्जी केक लग रहा है बिल्कुल देखने में। और इसको दबाते हैं तो काफ़ी बहुत ज़्यादा स्पॉन्जी है ये। तो इस तरीके से आप मावा केक बहुत आसानी से घर पे बना सकते हो और बहुत जल्दी भी बन जाता है। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर भी किया कीजिए दोस्तों, अपने दोस्तों में आप शेयर कर सकते हैं मेरी वीडियोस को, काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा मुझे भी आप लोगों की तरफ से। और भी नई नई रेसिपीज़ जो है वो आप सभी के लिए मैं लेके आ पाऊँगा फिर। तो thank you so much guys, अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
दोस्तों वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताइए, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला जो बटन है उसको जरूर दबा लें, ताकि आपको हमारी आने वाली हलवाई वाली जो वीडियोस है वो आप सभी को मिलती रहे। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।